आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। रेफरेंडम पे रेफरेंडम, रेफरेंडम पे रेफरेंडम होते जा रहे हैं आम आदमी पार्टी के लिए। तो आम आदमी पार्टी का जो ये रेफरेंडम है, क्या ये हेल्प करेगा? एक existential crisis खड़ी हो गई है, ठीक है, तो क्या ऐसा होगा, बात करेंगे। लिमिटलेस लीडरशिप का ये जो शानदार course है, जैसे अरविंद केजरीवाल ने जबरदस्त लीडरशिप दिखाई थी 2011 में, आप भी ऐसी लीडरशिप दिखा सकते हो जो कि घर से लेकर वर्क प्लेस पे लेकर मोहल्ले तक सब जगह ये काम आएगी, अप्लाई होगी। तो तीन सौ रुपए का course है, कल हम इसको खत्म करेंगे। इसका जो स्पेशल डिस्काउंट है, फटाक से course को अवेल करो। 20 से ऊपर लेक्चर्स हैं, प्रशांत सर इसको पढ़ाएंगे, एक एक लेक्चर बीस चालीस से पैंतालीस मिनट, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। तो केजरीवाल जो है वो बार बार बोल रहे हैं, देखिए केजरीवाल क्या बोल रहे हैं कि मैं अरेस्ट हो जाऊंगा, और ये अब काफी लग भी रहा है कि अरेस्ट होंगे, क्योंकि ईडी ने पहले सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और अब अरविंद केजरीवाल। तो अब यहां पे स्पेकुलेशन यही लगाए जा रहे हैं कि ये भी अरेस्ट होंगे, ये भी जेल जाएंगे। अभी तक संजय सिंह सिसोदिया को बेल नहीं मिली है, ठीक है ना। और 2 नवंबर को इनको भी समन मिला था कि आ जाओ, इन्होंने बोला हटो हम नहीं आएंगे, हम जा रहे हैं एमपी, अपनी कैंपेनिंग करेंगे। तो इन्होंने क्वेश्चनिंग को स्किप किया। आपको पता ही कि जो एक्साइज पॉलिसी, लिकर पॉलिसी के तहत अरविंद केजरीवाल को बुलाया गया था, उसमें मैंने बहुत बार लिकर पॉलिसी बताई हुई है, अब ढेरों लेक्चर्स मैंने बनाए हैं, उसको देख लीजिएगा आप। यहां हम कुछ और बात कर रहे हैं। तो एक तो जेल से गवर्नेंस, आम आदमी पार्टी ये कह रही है, जैसे आतिशी ये कह रही है कि भाई देखो, अब अगर आप खत्म कर दोगे आम आदमी पार्टी को ही, तो हमारे पास कोई और चारा नहीं बचेगा, हमको जेल से ही गवर्न करना पड़ेगा, ठीक है। और 6 नवंबर को अरविंद केजरीवाल ने मीटिंग भी की सारे म्युनिसिपल काउंसिलर्स, लेजिस्लेचर्स, और बोला कि भाई देखिए, आप अगर मान लीजिए कि आपको जेल होते, आप रिजाइन मत करिए, आप प्रावधान है, आपको पता है भी आप चुनाव भी लड़ सकते हैं, सब प्रावधान तो है ही है, तो आपको जेल हो तब भी आप वहीं से ही आप गवर्न करिए, आप एज अ सीएम आप जो है वो रिजाइन मत करिए। तो एक रेफरेंडम यहां पे करवाया जा रहा है या करवाया जाएगा इसके लिए, ठीक है। 8 नवंबर को इन्होंने केजरीवाल ने बोला कि एक रेफरेंडम करवाते हैं, दिल्ली की जनता से ही पूछ लेते हैं कि क्या केजरीवाल को रिजाइन करना चाहिए अगर वो जेल जाते हैं, कि क्या उनको सीएम बने रहना चाहिए। तो अभी आप वॉलंटियर्स घर घर जा रहे हैं फीडबैक के लिए। रेफरेंडम यानी कि क्या हर इंसान इसमें भाग लेता है। एक सवाल पूछा जाता है, आपको हाँ या ना में जवाब देना है। तो रेफरेंडम एक बहुत शानदार तरीका है। यूरोप में बहुत सारे देश ऐसे हैं जिसमें रेफरेंडम करवाया जाता है। मेरा मानना यह कि रेफरेंडम एक बहुत ही जबरदस्त तरीका है। हम रेफरेंडम नहीं करवाते हैं क्योंकि हमारे रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, ठीक है ना। तो हमारे यहाँ पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है कि हम रेफरेंडम नहीं करवाएँगे। हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे जो चुने हैं, चुने हुए लोगों को भेजेंगे पार्लियामेंट में, वो हमारी तरफ से आवाज उठाएँगे। रेफरेंडम में सीधा पब्लिक इन्वॉल्व हो जाती है, ठीक है, कि पब्लिक डिसाइड करेगी कि क्या करना है और जो पब्लिक बोलेगी आपको वही करना है। तो इससे पहले भी आम आदमी पार्टी ने रेफरेंडम करवाए हैं और मुझे लगता है कि बहुत ही अच्छा तरीका है। सारी पार्टीज को इनफैक्ट रेफरेंडम करवाना ही चाहिए। तो 2012 में क्या एफडीआई आना चाहिए रिटेल सेक्टर में, सबसे पहले रेफरेंडम दिल्ली की जनता से पूछा था। रेफरेंडम करवाने के, अब जैसे आम आदमी पार्टी या जो वॉलंटियर्स है वो घर घर जा रहे हैं, आप ऑनलाइन करवा सकते हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं, ठीक है, आप सेंटर्स बना सकते हैं रेफरेंडम के। दिसंबर 2013 में बोला कि क्या कांग्रेस का सपोर्ट, ये मुझे लगा सबसे ब्लेंडर थी जो कांग्रेस का सपोर्ट लिया था, जिसकी वजह से अरविंद केजरीवाल पे बहुत बड़ा दाग लगा था और अरविंद केजरीवाल के फिर मंशा पे संदेह हुआ था कि क्या वाकई में साफ सुथरी पॉलिटिक्स करने आए हैं। बात करेंगे इसकी भी कि क्या हमको कांग्रेस के साथ जाना चाहिए सरकार बनाने के लिए। उस समय 28 सीटें मिली थी इनको, 70 सीटें दिल्ली की। अभी 5 राज्यों में चुनाव है और पांचों के पांचों राज्यों में आम आदमी पार्टी जो है वो उतर रही है। जून 2014 का रेफरेंडम कि क्या हम फिर से दिल्ली में सरकार बनाएँ। जुलाई 2016 का रेफरेंडम, क्या दिल्ली को पूरा पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना चाहिए। जनवरी 2022 क्या भगवंत मान को पंजाब का सीएम होना चाहिए। अगस्त 2022 क्या टैक्स पेयर का मनी फ्री पब्लिक फैसिलिटीज पे स्पेंड करना ठीक रहेगा। नवंबर 2023 जो अभी वाला रेफरेंडम की क्या अरविंद केजरीवाल को अगर वो जेल जाते हैं कि क्या उनको रिजाइन करना चाहिए या फिर उनको सीएम बने रहना चाहिए, ठीक है। तो आप ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि देखिए जो पब्लिक डिसाइड करती है, पब्लिक ने बोला नहीं, जैसे भगवंत मान ने बोला हाँ, तो यहाँ पे उनको सीएम बनाया गया। अब अगर वो नहीं बोलते तो सीएम नहीं बनाया जाता। तो पब्लिक की यहाँ पे तो ये एक तो होता है कि आपकी इमेज बहुत अच्छी बन रही है पब्लिक के सामने। तो आउटकम्स क्या होते हैं, देखिए यहाँ पे आउटकम से ज्यादा पर्पस इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। अब जैसे आम आदमी पार्टी ने बोला कि कांग्रेस का सपोर्ट क्या हम लें, तो मैक्सिमम लोगों ने बोला भाई देखिए हाँ आप लीजिए। अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या थी, प्रॉब्लम यह है कि आम आदमी पार्टी सरकार बनाना चाहती थी और सवाल भी ऐसे पूछे गए हैं कि लोग हाँ में ही जवाब दें। आप समझ रहे हो, सवाल ऐसे, अगर आप सवालों को भी देखो तो हाँ में ही लोग जवाब देंगे। तो यहाँ पे आप आम आदमी पार्टी सरकार बनाना चाहती थी, लेकिन अब आपको कांग्रेस के साथ जाना था। प्रॉब्लम यह कि आप कांग्रेस के साथ कैसे जा सकते हो, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने ऑन रिकॉर्ड बोला था अरविंद केजरीवाल ने कि हम किसी भी इन लोगों के साथ नहीं जाएँगे, हम अकेले लड़ेंगे। बहुत बाद में सवाल उठे थे, ठीक है, कि आप ऐसे कैसे कर सकते हो, ठीक है।
कांग्रेस के सपोर्ट से इन्होंने सरकार बनाई। 2016 में लोगों ने वोट किया, ठीक है, जब फुल स्टेटहुड की बात थी, भाई ये तो हर कोई, मैं तो बिल्कुल कहता हूं कि दिल्ली को पूर्ण राज्य बनाओ, मैं तो एकदम इसके फेवर में हूं कि पूर्ण राज्य दिल्ली को बना ही नहीं रहे हो, बनाना तुरंत तो इसको पूर्ण राज्य, ठीक है। आम आदमी पार्टी जो है वो काफी ज्यादा फ्लैगशिप स्कीम उस समय स्ट्रगल कर रहे थे, मुश्किल था, ठीक है। तो जब आम आदमी पार्टी, आपको पता ही कि दिल्ली अभी लॉ एंड ऑर्डर लैंड जो है वो नहीं आम आदमी पार्टी के पास, तो अब यहां पे जब स्कीम ही इंप्लीमेंट नहीं हो रही है तो यहां पे इन्होंने सीधा जनता से सवाल पूछ लिया कि क्या पूर्ण राज्य बनाना चाहिए, क्योंकि हमको तो बड़ी दिक्कत हो रही है स्कीम को इंप्लीमेंट करने में। 2022 में सिमिलर कि भाई टैक्स पेयर का पैसा क्या पब्लिक, अब देखिए बहुत सारी चीजें यहां पे बनानी थी, पब्लिक फैसिलिटीज बनानी थी, welfare centric model of governance था, तो भाई यहां पे क्या हम आपका पैसा स्पेंड कर लें, ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि आपसे परमिशन ले रहे हैं, पब्लिक से परमिशन ले रहे हैं, तो पब्लिक ने बोला हां ठीक है। आप लीडर्स ने बोला कि भाई देखो आउटकम की बात नहीं है लेकिन पर्पस इंपॉर्टेंट है। नहीं, मुझे लगता है ये आउटकम पे इंपॉर्टेंट है, आउटकम जरूरी है ना कि लोग जो रिजल्ट देके आप उसी हिसाब से काम करोगे, पर्पस तो ठीक है। तो पर्पस कैसे मैटर करता है ये भी देख लेते हैं। ये टाइम्स ऑफ इंडिया का एडिटोरियल मैं आपको बताना चाहता हूं, बहुत बढ़िया तरीके से उन्होंने कवर किया, उसके बाद फिर मैं आपको पता है कि मैं उसके बाद उसको एक्सप्लेन कर रहा हूं। तो अब जैसे 2013 का पर्पस था कि केजरीवाल ने बोला कि करप्ट लोगों को हम टारगेट करेंगे, ठीक है, हम किसी भी हाल में सरकारों के साथ नहीं जाएंगे, हम सपोर्ट नहीं लेंगे, भले हम सरकार बनाए ना बनाए। बट फिर इनका स्टैंड बदल गया, 28 सीटें मिली, नहीं आप सरकार बना रहे थे, फिर आपने पब्लिक से पूछ लिया, पब्लिक के ऊपर डाल दिया कि आप ठीक है सरकार, अब आम आदमी पार्टी को सरकार बनानी थी और मुझे लगता है कि इसमें कुछ गलत नहीं है भाई, आप सरकार बनाओ, अच्छे लोगों को पॉलिटिक्स में आना चाहिए। 2011 में इंडिया अगेंस्ट करप्शन जो मूवमेंट चला था, मैं तो उस समय इतना खुश था जब अरविंद केजरीवाल और ये किरण बेदी थी, सब के सब थे, कुमार विश्वास, योगेंद्र यादव, इन सबने सरकार बनाई थी, एवरीवन सुपर हैप्पी। लेकिन धीमे धीमे आम आदमी पार्टी में बहुत सारी दिक्कत आने लगी। प्रशांत भूषण हो गए, योगेंद्र यादव हो गए, स्वामी अग्निवेश तो पहले ही चले गए थे, कुमार विश्वास हो गए, किरण बेदी हो गए, पार्टी टूट गई, है कि नहीं। 2014 में आपने एक और रेफरेंडम करवाया, इस समय पर्पस जो था वो बहुत ज्यादा था। अब आपको पता ही है कि अरविंद केजरीवाल ऑलरेडी इस्तीफा दे चुके थे, ठीक है, फिर इलेक्शन हुआ और फिर 70 में से 67 सीटें यहां पे मिली। तो अब भाई जाहिर सी बात है कि दोबारा इनको इलेक्शन करना था। अब 2015 में मैंने बताया ना कि इतनी सारी सीटें जीत के आई, तो ये रेफरेंडम भी बड़ा इंपॉर्टेंट रहा, ठीक है। 2016 का कि भाई कुछ भी करके पब्लिक सपोर्ट दे ताकि हम पुलिस और ब्यूरोक्रेट्स पे कंट्रोल हासिल कर सके, तो क्या पूर्ण राज्य का दर्जा मिलना चाहिए? बहुत ज्यादा मिलना चाहिए, ठीक है ना, it is very very important. 2022 का रेफरेंडम अगेन कि किस तरीके से प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पे अटैक जो है इंटेंसिफाई किया जा सके, फ्रीबीज, रेवड़ी सरकार, ये बहुत सारी चीजें हुई थी, ठीक है ना, तो ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा है। तो ये रेफरेंडम के पीछे बहुत सारे पर्पस जो हैं वो रहे हैं, और अभी का पर्पस कि क्या इनको सरकार चलानी चाहिए अगर ये जेल में है। अब देखिए अभी अगर बात करते हैं तो पाँच राज्यों में इलेक्शन है और आम आदमी पार्टी डायरेक्ट इन पाँच राज्यों में जा रही है। अब आम आदमी पार्टी is to Arvind Kejriwal, जैसे BJP is to Narendra Modi. BJP से अगर आप नरेंद्र मोदी को हटा दे तो बीजेपी की हालत पतली होगी। ऐसे ही आप अरविंद केजरीवाल को अगर आम आदमी पार्टी से हटा दे तो आम आदमी पार्टी की हालत खराब हो जाएगी। तो एक फेस हमेशा होता है, एक स्टार कैंपेनर हमेशा होता है। कांग्रेस ने कितने सालों तक महात्मा गांधी के नाम पे वोट बटोरे, ठीक है, बाद में जवाहरलाल नेहरू आ गए उनके नाम पे, फिर इंदिरा गांधी के नाम पे। और अभी कोई कांग्रेस में लीडर नहीं है। अगर एक स्ट्रांग लीडर आ जाए, एक तगड़ा लीडर आ जाए, तो आप देखिए कांग्रेस की किस्मत बदल जाएगी। आम आदमी पार्टी को एक तगड़ा लीडर मिला है अरविंद केजरीवाल, बीजेपी को एक बहुत ही तगड़ा लीडर मिला है नरेंद्र मोदी। तो एक हमेशा चेहरा होता है जिसको देख के भीड़ ऐसे ही काम करती है भाई, भीड़ ऐसे ही काम करती है। भीड़ तंत्र को समझने के लिए आप हिटलर की किताब पढ़िए, मेन की माई ट्रुथ, वो बताता है कि किस तरीके से मैंने इतना बड़ा फॉलोअर जो है, भाई लीडरशिप क्या है? लीडरशिप सबसे पहले आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स मैटर करती है। चार चीजें हैं कम्युनिकेशन स्किल, जो हम लोग लिमिटलेस लीडरशिप पे आपको यही बताएँगे कि कैसे आप लीडर बन सकते हो, कि चार चीजें, कम्युनिकेशन, फिर सिचुएशन, सिचुएशन क्या आपके हिसाब से है, फिर फॉलोअर्स, फॉलोअर्स बनाओ और अल्टीमेटली लीडर बन जाओ। और फॉलोअर्स, हिटलर क्या करता था, पंद्रह लोगों को ले जाता था, कहीं पे भी स्पीच देता था, पंद्रह लोग ताली बजाना शुरू कर देते थे, सब ताली बजाने लगते थे, सबको उसकी बात पे विश्वास होने लगा कि बहुत बढ़िया है। आप जब मूवी देखने जाते हो, आप हँसते हो तो पीछे के सब हंस देते हैं। तो भीड़ तंत्र ऐसे ही काम करता है, ये हिसाब किताब है। लेकिन अभी बिगर क्राइसिस है, क्योंकि सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये जो एंटी करप्शन क्रूसेडर है कि नहीं नहीं भैया हम तो करप्शन के खिलाफ लगेंगे, अब इन्हीं के ऊपर ही करप्शन के कितने आरोप लग रहे हैं। और दोस्तों ये आरोप बीजेपी को ठीक है, कुमार विश्वास, योगेंद्र यादव, ये सब लोग जो एक समय आपका हिस्सा थे, ये वो आरोप लगा रहे हैं, तो मुश्किल हो रहा है। कुमार विश्वास ने कहा था, मुझे आज भी याद है कि वो आप आपकी अदालत में आते तो उन्होंने एक इंटरव्यू में ये मतलब जब रजत शर्मा ने सवाल पूछा तो बोला था कि आ, सब संजय नहीं मनीष सिसोदिया उनके बचपन के दोस्त हैं, तो जब वो शादी में आए थे तो तब तक कुमार विश्वास जो है वो आम आदमी पार्टी से अलग हो चुके थे। तो वहाँ पे संजय सिंह, फिर संजय सिंह, वो मनीष सिसोदिया जब आए थे तो उन्होंने बोला कि जो इनकी वाइफ है, ठीक है, कुमार विश्वास की, उन्होंने कहा कि भैया मतलब थोड़ा सा सही नहीं हुआ। तो मनीष सिसोदिया ने बोला अब जैसा है जो है वैसा ही है, खाना खाते खाते। तो कुमार विश्वास ने बोला चुप रहो, इससे के बाद तो बात यह है, ठीक है ना। अब आम आदमी पार्टी के जो फंक्शनरीज हैं वो ये बताते हैं कि भाई देखिए ईडी जो है बीजेपी के लिए काम कर रही है, किसी को भी कुछ होता है तो ईडी जो है वो ईडी छोड़ देती है बीजेपी उसके ऊपर। बीजेपी कह रही है कि भैया देखो ईडी अपना काम कर रही है, अब अगर आप भ्रष्टाचार में लिप्त हो तो आपको जो है वो उसको पकड़ेगी ईडी ईडी। तो ये सारी चीजें जो है वो इनके ऊपर लगाई जाती है। तो यही बोलना है कि भाई देखिए इसमें हमको बहुत ज्यादा जरूरी है कि हम जो है वो काम कर सके। अब अगर सारे लीडर्स को ही आप जेल में डाल दोगे, आप सारा तंत्र हमारे इस्तेमाल करोगे तो कैसे काम चलेगा, कैसे काम चलेगा। अनदर सेक्शन ये बोल रहा है कि जो एंटी करप्शन ब्रांड है उसको बहुत झटका लगा है, बहुत ज्यादा। देखिए दिल्ली के इलेक्शन भी ज्यादा दूर नहीं है, अब अगले साल ही होने वाले हैं, तो अब बहुत ज्यादा झटका लगा है दिल्ली यहाँ पे जो लोग भी हैं कि यार ऐसा मतलब ये गड़बड़ हुई है, मतलब एक तरीके इमेज जो है वो थोड़ी सी गिरी है यहाँ पे। अब आम आदमी पार्टी क्या अगर इतना बड़ा लीडर जेल में जाएगा तो एक बहुत बड़ी existential crisis खड़ी हो जाएगी आम आदमी पार्टी के लिए कि क्या ये पार्टी यहाँ से उबर पाएगी कि नहीं उबर पाएगी, क्योंकि जितने भी जो बड़े-बड़े सुपर लीडर्स थे या तो वो छोड़ चुके हैं या फिर वो जेल में हैं। तो यही है। बाकी आप ये लिमिटलेस लीडरशिप पे कोर्स आप जरूर अवेल करिएगा, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। Thank you so much.